लगभग एक परसेंट का बढ़ोतरी आपको मिल रहा है सोलर पैनल का। क्लियरली मैंने आपको बता दिया। और ये जो है ना, जानना बहुत जरूरी है कि आपको एन टाइप टॉप। नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में देखिए, अभी जो अवेलेबल टेक्नोलॉजी है सोलर पैनल में वो कौन-कौन सा है। मोनो हाफ कट सेल है और जिसको कि आप mono perc टेक्नोलॉजी भी बोल सकते हैं, और साथ ही नया टेक्नोलॉजी आ गया एन टाइप TOPcon टेक्नोलॉजी। तो बेसिकली इन दोनों टेक्नोलॉजी में क्या डिफरेंस है, जिसके वजह से आपको कौन सा चूज करना है कौन सा नहीं करना है, पूरे डिटेल में बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को पहले से ही लाइक कर दीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आरंभ करते हैं। देखिए, सोलर पैनल के बारे में बताने से पहले आपको बता दूं और थोड़ी सी बेसिक नॉलेज बता दूं, because अभी क्या है कि 2024 में लगभग एक करोड़ लोगों के घर में सोलर पैनल सिस्टम लगना है। तो जब लगना है तो उनको क्लियर पता होना चाहिए कि उनके घर में कौन सा सोलर पैनल सिस्टम लगे। तो इसके लिए थोड़ा सा बेसिक डिटेल बताता हूं कि देखिए, सोलर पैनल सिस्टम तीन तरह के होते हैं, ऑन ग्रिड, ऑफ ग्रिड और हाइब्रिड। ठीक है, जहां पे ज़्यादा electricity रहती है या समझ लीजिए कि आधे से एक घंटे का कट ऑफ होता है, वहां पे आइडियली आपको on grid solar panel system पे जाना चाहिए। और on grid solar panel system में डायरेक्टली ग्रिड से कनेक्टेड होते हैं और जो एक्स्ट्रा बिजली होता है वो आप ग्रिड में भेज पाते हैं और उसके पैसे भी कमा पाते हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट ने और सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी अभी बजट के प्रोविजन में डाला हुआ है। अब दूसरा होता है कि जहां पे बिजली गई ही नहीं है वहां के लिए होता है off grid solar panel system, यानी दिन में आप सोलर पैनल से बिजली ले लेते हो और उसी से बैटरी को भी चार्ज कर लेते हो और रात में आपका बैटरी जो है आपका पावर बैकअप बन जाता है। तो ये basically off grid solar panel system है। अब देखिए हाइब्रिड क्या है, तो हाइब्रिड में मिक्सचर है ऑफ ग्रिड और ऑन ग्रिड का, बोल सकते हैं कि ग्रिड से भी कनेक्शन होती है, ठीक है, और आपका पावर बैकअप भी होता है। तो हाइब्रिड जो है दोनों का मिक्सचर है। ऑफ ग्रिड में ग्रिड की कनेक्टिविटी होती ही नहीं है, यानी जहां पे बिजली का लाइन गया ही नहीं है वहां पे बिजली बनाने के लिए आपको off grid solar panel system लेना चाहिए। तो देखिए इन तीनों कैटेगरी में आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है वो आप चूज कर सकते हैं और on grid solar panel system पे ही subsidy का प्रोविजन है, ठीक है। तो on grid solar panel system यदि आप लगाते हैं तो subsidy भी आपको मिलेगा। तो अब देखिए, ये तो मैंने बेसिक डिटेल बता दिया। अब आते हैं मुद्दे पे, जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि आपको mono perc टेक्नोलॉजी यानी हाफ कट में जो mono perc टेक्नोलॉजी यूज हो रहा है और एन टाइप TOPcon टेक्नोलॉजी है, उसमें क्या बेसिक डिफरेंस है। तो चलिए इसको डिटेल में एक्सप्लोर करते हैं और आपको क्लियर व्यू देने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में, तो क्लियरली पता चल जाएगा आपको कि एक्चुअल में मुझे कौन सा टेक्नोलॉजी लेना है। तो जैसा कि आपको पता है, मैंने अभी रिसेंटली अडानी का जो है प्रोग्राम अटेंड किया था, जिसमें DCR N type TOPCon technology आ चुका है। तो वो आप एन टाइप TOPcon टेक्नोलॉजी अपने subsidy वाले भी सोलर प्लांट में लगा सकते हैं। तो ये देखिए, ये बहुत बड़ा ह्यूज अपॉर्चुनिटी है। देखिए, आप अडानी के ही पैनल को यहाँ पे बेंचमार्क लेके एक कंपैरिजन करते हैं तो आपको बताना चाहूंगा कि जो अभी तक mono perc टेक्नोलॉजी में जो मैक्सिमम वाटेज आपको मिल रहा था वो कितना मिल रहा था, 550 वाट का एक पैनल आ रहा था, आ रहा था ना। जबकि आप एन टाइप TOPcon टेक्नोलॉजी में अभी अडानी की बात करें तो लगभग 575 वाट का सोलर पैनल अवेलेबल है, यानी 25 वाट मोर आपको मिल रहा है, ठीक है। तो ये आपको बेसिक डिफरेंस नजर आ रहा है कि एन टाइप TOPcon टेक्नोलॉजी में आपको बढ़ के, यानी सोलर पैनल की डायमेंशन नहीं बदला है, सोलर पैनल का कोई विड्थ नहीं बदला है, लेकिन आपका उसका पावर जनरेट करने का कैपेसिटी बढ़ चुका है। तो सबसे मेजर डिफरेंस पहला जो है ये ज़्यादा वाट पिक में आने लगा है। जी हाँ, ज़्यादा वाट पावर में आने लगा है N type TOPCon technology. Second बात करते हैं कि मैक्सिमम एफिशिएंसी क्या है। एफिशिएंसी का मैंने क्लियरली बताया हुआ है कि एफिशिएंसी वही होता है यदि 100% सनलाइट आया किसी भी सोलर पैनल का तो कितना कन्वर्ट करके वो अपना कैपेसिटी पे इलेक्ट्रिसिटी बना पाता है। तो सपोज आ, बात करें अभी के समय में तो mono perc टेक्नोलॉजी में 21.31% पे था, कितना था, 21.31% एफिशिएंसी पे वर्क कर रहा था। यहीं पे आपको एन टाइप TOPcon टेक्नोलॉजी में 22.3% का एफिशिएंसी मिल रहा है। यदि बात करें यहाँ पे तो लगभग 1% का बढ़ोतरी आपको मिल रहा है सोलर पैनल का, सोलर पैनल के इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के टर्म्स में। अब प्रोडक्ट की वारंटी बात करें तो प्रोडक्ट की वारंटी जो अभी स्टैंडर्ड मिल रहा है आपको वो लगभग 12 इयर्स का मिल रहा है। जी हाँ, दोनों में आपको प्रोडक्ट वारंटी जो मिल रही है, दो तरह के वारंटी होते हैं, एक परफॉर्मेंस वारंटी और एक होता है प्रोडक्ट वारंटी। तो देखिए प्रोडक्ट वारंटी जो है आपको 12 इयर्स का मिल रहा है दोनों में ही, लेकिन परफॉर्मेंस वारंटी जो मिल रहा है आपको ये लगभग 30 इयर्स का मिल रहा है। जी हाँ, 30 इयर्स का, और ये दोनों ही टेक्नोलॉजी में आपको 30 इयर्स का ही अभी मिल जाता है। अब सब सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि यदि ये 30 इयर्स के लिए सोलर पैनल है हमारे घर में तो इसका डिग्रेडेशन किस लेवल पे होता है। यानी देखिए हर समय तो एक जैसा इलेक्ट्रिसिटी नहीं बनाएगा कोई भी सोलर पैनल सिस्टम, इफिशियंसी तो घटती ही जाती है, यानी उसके इलेक्ट्रिसिटी बनाने का कैपेसिटी घटता है, तो उसको हम डिग्रेडेशन बोलते हैं, ठीक है। तो पावर डिग्रेडेशन जो पहले ईयर में होता है ये लेस देन 2% होता है, ठीक है। फर्स्ट ईयर में जो होगा लगभग 2% का होता है mono perc टेक्नोलॉजी में, लेकिन यहीं पे TOPcon टेक्नोलॉजी की बात करें तो पावर डिग्रेडेशन जो पहले ईयर में होगा वो लगभग 1% से नीचे होगा। उसमें आप देख रहे थे कि 2% के नीचे है, लेकिन TOPcon में आपको दो एक परसेंट के नीचे होता है, तो बहुत ही मिनिमम पावर डिग्रेडेशन होता है और यही इसको एज दे रहा है, TOPcon टेक्नोलॉजी को एज यही दे रहा है कि इसकी डिग्रेडेशन का जो कैपेसिटी है वो बहुत ही मिनिमम है, बहुत ही कम है with regarding to mono PERC, mono half cut जो अभी तक से सोलर पैनल था। अब ईयर ऑन ईयर डिग्रेडेशन की बात करें, यानी एवरेज लेके चले बात करें, तो ये लगभग आपको लेस देन 0.45% पर ईयर था, ठीक है, मोनो हाफ कट सेल में, यानी mono perc टेक्नोलॉजी वो था। और इसको आप लगभग हर साल में बात करें तो दो साल से तीस साल में कैलकुलेट करके बता सकते हैं। अब ईयर ऑन ईयर डिग्रेडेशन की बात करें TOPcon टेक्नोलॉजी में, तो यहां पे भी ये एज ले जाता है 0.40%। जी हाँ, 0.40% पर ईयर डिग्रेडेशन होता है ईयर ऑन ईयर बात करें तो। और ये दो साल से तीस साल का आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं। तो यहां पे आपको क्लियर व्यू मिला है कि आपको solar panel system mono PERC technology में जाना है या TOPcon टेक्नोलॉजी में जाना है, जो अभी के समय में अवेलेबल टेक्नोलॉजी है। देखिए क्लियरली मैंने आपको बता दिया। और ये जो है ना, जानना बहुत जरूरी है कि आपको एन टाइप TOPcon लेना है या आपको मोनो हाफ कट सेल लेना है, क्योंकि दोनों ही सोलर पैनल जो है इफिशियंसी के मामले में पॉली से तो कहीं कहीं बेटर है ना, कहीं बहुत ज़्यादा बेटर है। तो सपोज जहां पे जो अवेलेबिलिटी है उसके हिसाब से देखिए इफिशियंसी तो बढ़ ही चुका है, जी जी हाँ बिल्कुल बढ़ चुका है, और 22.3 परसेंट का इफिशियंसी काफ़ी अच्छा है एन टाइप TOPcon टेक्नोलॉजी के लिए, और ये आने वाले समय में और भी ज़्यादा बेहतर तरीके से उपलब्ध होगा। और इसमें देखिए, इसमें कोई भी सोलर पैनल का विड्थ और लेंथ नहीं बढ़ा है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट देखने वाली बात है। और इसको देखकर ही आप अपने टेक्नोलॉजी को चूज कर सकते हो, एन टाइप TOPcon टेक्नोलॉजी लेना है या mono perc टेक्नोलॉजी में जाना है। तो कैसा लगा ये कंपैरिजन कमेंट करके जरूर बताएं, और आप अपने घरों में कौन से टेक्नोलॉजी का सोलर पैनल लगाने वाले हैं उसके बारे में भी जरूर बताएं हमारे कमेंट बॉक्स में। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें इसी तरह का हेल्पफुल कंटेंट को देखते रहने के लिए। चैनल पे बार-बार आने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। जय हिंद।